नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों जैसे कि एग्जाम्स की गाइडलाइन भी आ चुकी है और यूनिवर्सिटी द्वारा कॉलेजों को दिशा निर्देश भी जारी किए जा चुके हैं। सभी छात्रों से राय लेंगी कौन ऑनलाइन एग्जाम देना चाहता है, कौन ऑफलाइन एग्जाम देना चाहता है। रेगुलर वालों को तो कॉलेजों ने जहाँ तक है रिस्पॉन्स ले लिया है, राय ले ली है, लेकिन समस्या बन रही है जो पास आउट वाले स्टूडेंट्स हैं उनमें अभी भी असमंजस की स्थिति बनी हुई कि उनको मोड सेलेक्ट करने के लिए लिंक कहाँ से मिलेगा, मोड कैसे सेलेक्ट करना है, कहाँ से सेलेक्ट करना है, कब तक सेलेक्ट करना है, क्या कुछ जानकारियाँ देनी है, कब तक देनी है, इसको लेकर छात्रों में अभी भी संशय बना हो। तो इसी बात को आपके डाउट और आपके डाउट क्लियर करने के लिए वीडियो बनाई गई है। तो इस वीडियो में आपको बताया गया कैसे क्या काम होगा। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें।
तो दोस्तों जैसे ही एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे उसके बाद आपने एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंगली जो भी आपका एग्जाम सेंटर अलॉट किया जाएगा लिस्ट से चेक करके अपने एग्जाम सेंटर से कांटेक्ट करना है और उनसे बात करनी है कि आपके एग्जाम है, आपने मोड सेलेक्ट करना है, अपनी डिटेल्स देनी है। तो ये बातें कर लें।
और एग्जाम सेंटर की तरफ से आपको गूगल फॉर्म का लिंक भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा कि आप यहां पर जाकर अपनी डिटेल सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा जो छात्र ऑफलाइन जाकर यानी कि फिजिकली जाकर भी डिटेल्स दे सकते हैं, ये एग्जाम सेंटर की तरफ से बता दिया जाएगा। या तो ऑनलाइन ही डिटेल्स ली जाएंगी या फिर ऑफलाइन भी ली जाएंगी, ये एग्जाम सेंटर पर डिपेंड करता है। तो अपने एग्जाम सेंटर से कॉन्टैक्ट करके आप जानकारी ले सकते हैं। अगर किसी को एग्जाम सेंटर पास में पड़ता है तो वो एग्जाम सेंटर में जाके भी अपनी डिटेल्स दे सकते हैं कि वो ऑनलाइन एग्जाम देना चाहते हैं, ऑफलाइन एग्जाम देना चाहते हैं। और इसके लिए यूनिवर्सिटी की तरफ से एग्जाम सेंटर्स को बोला गया, कॉलेजों को कहा गया कि वो बीस रुपए की रजिस्ट्रेशन फीस लें छात्रों से। और एक बात का ध्यान रखें कि जो भी आप डिटेल्स दें वो ध्यानपूर्वक जरूर दें, अच्छे तरीके से चेक जरूर कर लें, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन सिर्फ एक बार ही होगा। आप अपनी जिम्मेवारी पर ही सारा काम करें, ध्यानपूर्वक ये सारा काम किया जाना है। किस तरीके से गूगल फॉर्म में जानकारियाँ भरी जानी है वो आपको बता देते हैं, क्या कुछ जानकारियाँ भरी जानी है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं जो ज़रूरी जानकारियाँ वो क्या कुछ रहेंगी। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी रहेगा कि आपका मोड, आपने ऑनलाइन एग्जाम देने हैं या ऑफलाइन देने हैं, ये मोड सेलेक्ट करने का ऑप्शन रहेगा। उसके बाद जो ज़रूरी जानकारियाँ रहेंगी, आपकी वैलिड ईमेल आईडी जो कि यूज में हो, सुचारू रूप से काम में हो, व्हाट्सएप मोबाइल नंबर जो कि काम में हो, सुचारू रूप से काम कर रहा हो, ताकि अगर आपसे कॉन्टैक्ट करना पड़े तो उसके जरिए कॉन्टैक्ट किया जा सके। Email ID question paper supply करने के लिए या फिर गूगल फॉर्म का लिंक सेंड करने के लिए जहां पर कि आपकी आंसर बुक की पीडीएफ सबमिट होनी है। और इसके अलावा जो आपका रोल नंबर हो गया, mobile number, email ID, course, semester, name, किन किन सब्जेक्ट के आपके पेपर हैं, ये जानकारियाँ एकत्रित की जा रही हैं एग्जाम सेंटर द्वारा। लेकिन कुछ एक एग्जाम सेंटर द्वारा हो सकता है कि इसके अलावा कुछ और जानकारियाँ एकत्रित की जा रही हों, तो उसमें ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, इसमें ज़्यादा लंबा चौड़ा फर्क भी नहीं है। तो जो जानकारियाँ देखिए यहाँ पर वैलिड ईमेल आईडी, जो आपकी ईमेल आईडी यूज में है वो भर देनी है, मोबाइल नंबर भर देना है, name of student, father name, College roll number, university roll number तो कॉलेज रोल नंबर में जो आपका कॉलेज का रोल नंबर है, यूनिवर्सिटी रोल नंबर में जो यूनिवर्सिटी की तरफ़ से जो आपको रोल नंबर एडमिट कार्ड पर जो रोल नंबर अलॉट किया जाएगा वो भरना है। अगर आपका दोनों में ही सेम है तो दोनों जगह आप सेम भर सकते हैं। कुछ एक एग्ज़ाम सेंटर की तरफ़ से यूनिवर्सिटी रोल नंबर ही पूछा जाए, पूछा गया होगा तो आपने सिर्फ़ यूनिवर्सिटी रोल नंबर ही मेंशन करना है। मोड ऑफ़ एग्ज़ाम आप किस मोड से एग्ज़ाम देना चाहते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन। यहाँ पर क्लास या तो यहाँ पर लिखने का ऑप्शन मिलेगा कि आप टाइप करेंगे, अपना आंसर टाइप करेंगे, या फिर यहाँ पर सिलेक्ट करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इसी तरह से सेमेस्टर का, इसी तरह से एग्ज़ाम टाइप किस तरीके का आपका एग्ज़ाम है, फुल पेपर या रीअपीयर। तो कुछ एक एग्ज़ाम सेंटर की तरफ़ से ये किया गया, जो रेगुलर वाले स्टूडेंट्स के लिए लिंक ओपन किया गया वही कहीं ना कहीं रीअपीयर वालों के लिए भी खुला रखा गया है। जो पास आउट वाले हैं, मर्सी चांस वाले हैं, उनको भी वही लिंक दिया जा सकता है। तो इसमें भी ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट्स में यहाँ पर देखिए सिलेक्ट करने का भी ऑप्शन है। इसके अलावा कुछ एग्जाम सेंटर यहाँ पर टाइप करके अपना आंसर देने का भी ऑप्शन दिया गया होगा एग्जाम सेंटर की तरफ से। तो ये सारी जानकारी एक बार अच्छे तरीके से चेक जरूर कर लें, जो भी आप जानकारियाँ सबमिट कर रहे हैं क्रॉस चेक जरूर कर लें। तो यहाँ पर सब्जेक्ट के बाद अगर आपकी कोई राय है या फिर आपका कोई डाउट है या फिर आप कुछ कहना चाहते हैं तो वो यहाँ पर रिमार्क्स दे सकते हैं, लिख सकते हैं कुछ। उसके बाद आप सबमिट कर देंगे तो सबमिट करने से पहले क्रॉस चेक जरूर कर लें। और एक बात का ध्यान जरूर रखें कि जब आपके एग्जाम्स हो तो एग्जाम्स में जो आपका फर्स्ट पेज रहेगा वो आपका एडमिट कार्ड यानी कि रोल नंबर रहेगा, और जो एग्जाम सेंटर हैं एग्जाम सेंटर की तरफ से छात्रों के रजिस्ट्रेशन के लिए बीस रुपए के चार्जेस लेने की बात कही जा रही है, तो एग्जाम सेंटर से कंफर्म जरूर कर लें। और रिस्पॉन्स आप एक ही बार सबमिट कर पाएंगे, एक ही बार अपना मोड सेलेक्ट कर पाएंगे। तो सारी जानकारी जो है ध्यानपूर्वक जरूर भरें। और अगर एग्जाम सेंटर की तरफ से रिवर्ट रिप्लाई करने का ऑप्शन ऑन किया गया होगा तो आपको रिस्पॉन्स साथ ही साथ आपकी मेल आईडी पर भी मिल जाएगी कि आपने ये कुछ जानकारियां सबमिट की हैं और ये आपका रिस्पॉन्स रहा है। तो दोस्तों जिस भी एग्जाम सेंटर की तरफ से छात्रों की राय लेने के लिए गूगल फॉर्म साझा किया जाएगा उस फॉर्म पर टाइटल भी आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कॉलेज का नाम भी देखने को मिल जाए कि इस कॉलेज की तरफ से ये लिंक बनाया गया, साझा किए गए छात्रों से राय लेने के लिए, छात्रों की जानकारियां लेने के लिए। जो जानकारी एकत्रित की जानी है वो लगभग सेम ही रहेंगी। Name, valid email ID, valid mobile number या WhatsApp number, roll number, WhatsApp number, course, mode of exam, किस तरीके से एग्जाम देना चाहते हैं, सेमेस्टर कौन सा है, एग्जाम टाइप, सब्जेक्ट किन किन सब्जेक्ट के पेपर हैं, रिमार्क्स इफ एनी। तो इस तरीके से जानकारियाँ एकत्रित की जानी एग्जाम सेंटर द्वारा। हालांकि ये जो आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये लिंक हमने तैयार किया है सिर्फ आपको डेमो दिखाने के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका कोई भी डाउट अभी भी रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों तक जानकारी पहुंच पाए। उम्मीद करते हैं कि आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।